Hello my dear soul family members, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे और ये प्रार्थना करती हूँ कि आप हमेशा खुश रहें, मुस्कुराते रहें, अच्छी चीज़ों को आकर्षित करते रहें। आज का जो टॉपिक है वो इस बारे में है कि एवरीथिंग अबाउट you, आप कौन हैं, आपके बारे में सारी इन्फॉर्मेशन जानने की कोशिश करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि आपकी लाइफ में इस वक्त क्या चल रहा है, आपको क्या करना चाहिए, क्या एक्शन लेना चाहिए, आपके डिवाइन एंजल इस वक्त आपको क्या गाइड करना चाहते हैं। यहाँ पे जो मैसेज होने वाले हैं वो जनरल मैसेज है, तो हो सकता है कुछ मैसेज आपके साथ रेजोनेट ना करें। अगर वो मैसेज आपके साथ रेजोनेट नहीं करते तो आप उन्हें जाने दें और जो मैसेज, जो इन्फॉर्मेशन आपके लिए है उसे आपको पिक करना है और अप्लाई करना है। सो पॉजिटिव होप के साथ इस वीडियो को देखें, क्योंकि यहाँ पे जितनी भी इंफॉर्मेशन है वो आपके लिए है। ये कम्प्लीटली जो वीडियो है वो आपके लिए है और आपसे जुड़ा हुआ है, तो इसको आपको पूरा फेथ के साथ देखना है। यहाँ पे सारे मैसेज आपके लिए हैं क्योंकि यहाँ आज जो टॉपिक है वो आपसे ही जुड़ा हुआ है। एवरीथिंग अबाउट you, आप कौन हैं, आपके बारे में वो सारी इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करेंगे जो इस वक्त एंजल्स देना चाहते हैं, आपकी लाइफ में जो चल रहा है, जो होने वाला है और क्या आपको इस वक्त करने की ज़रूरत है, वो सारी चीज़ें यहाँ पे जानने की कोशिश करेंगे। सो, देख लेते हैं इस वक्त क्या आपको डिवाइन एंजल्स कहना चाहते हैं, क्या आपके लिए मैसेज है, इस वक्त क्या डिवाइन एंजल्स आपको कहना चाहते हैं, क्या आपकी लाइफ में चल रहा है, आप कौन हैं, वो सारी चीज़ों को हम डिकोड करने की कोशिश करेंगे। फर्स्ट, लाइफ एक्सपीरियंस। ओके, आप यहाँ पे अगर आए हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं तो पहले आपकी बात करते हैं। आप अपनी लाइफ में बहुत सारे एक्सपीरियंस लेके आए हैं। आप एक ऐसे पर्सन हैं, आप एक ऐसे पर्सन हैं, मैं यूँ कहूँगी कि आप पहले कुछ और थे और आज आप कुछ और बन गए हैं। आपका जो ये ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है ये आपके लाइफ एक्सपीरियंसेस का रिज़ल्ट है। आपने बहुत सारे ऐसे एक्सपीरियंस किए हैं, यूँ कहूँ कि आपने बहुत कम उम्र में ऐसे एक्सपीरियंस किए हैं जो लोगों को अपनी पूरी थ्रू आउट द लाइफ लग जाती है उसे एक्सपीरियंस करने में, वो लर्निंग्स लेने में, वो लर्निंग्स, वो लेसन आपने बहुत जल्दी लिए हैं। आप एक ऐसे पर्सन हैं जिसने अपनी लाइफ में बहुत सारे डिफ़िकल्ट फेस देखे हैं, बहुत सारे उतार चढ़ाव देखे हैं और लाइफ में ऐसे एक्सपीरियंस लिए हैं जिसने आपको पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म किया है। आप आज जहाँ पे हैं, आप यूँ कह सकते हैं कि आज आप जहाँ पे पहुँचे हैं, जो हैं, वो इसलिए है क्योंकि आपने ये सारे एक्सपीरियंस किए हैं। आपकी लाइफ में कुछ ऐसे मोमेंट हुए हैं, कुछ ऐसी घटनाएँ हुई हैं जिसने आपको पूरी तरीके से ट्रांसफॉर्म किया है।
आपको ऐसा लगता है कि आपका जो ये जीवन है ना, एक ही जीवन में आपका पुनर्जन्म हुआ है। जैसे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप वो पर्सनैलिटी हैं जिसका इसी जीवन में पुनर्जन्म होना, मतलब पूरी तरीके से पर्सनैलिटी ट्रांसफॉर्म होना, रीबर्थ होना, आपकी जो लाइफ में कुछ ऐसे मोमेंट हुए, कुछ लोग के लिए वो मोमेंट या वो घटनाएँ बहुत ही दुखद थी, उससे निकल पाना बहुत कठिन था, लेकिन उसी टाइम पे आपका एक न्यू वर्जन निकल के आया। उस घटना के बाद आपका एक नया स्वरूप या रीबर्थ हुआ, आपका पुनर्जन्म हुआ और आप उन शक्तियों को पहचान पाए, अपने रियल सेल्फ के साथ अलाइन हो पाए। आप इस वीडियो पे आए हैं तो ये आपके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन है, क्योंकि आज का जो टॉपिक है वो बिल्कुल आपसे जुड़ा हुआ है, आपके बारे में है। हम आपके बारे में इंफॉर्मेशन लेने की कोशिश कर रहे हैं ताकि हम ये जान सकें कि आपकी लाइफ में इस वक्त क्या चल रहा है और आगे क्या होने वाला है। और कुछ लोग तो ऐसे हैं जो अभी भी अपनी लाइफ में कुछ एक्सपीरियंस ले रहे हैं, ये स्पिरिचुअल एक्सपीरियंस है इस वक्त। और क्या, queen of air, my god, आप कौन हैं? यहाँ पे हम कुछ इन्फॉर्मेशन चेक कर रहे थे कि आप कौन हैं और आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी, आप एक ऐसे पर्सन हैं जो बहुत इंटेलिजेंट है, बहुत शार्प माइंड है। जब हम इंटेलिजेंट कहते हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि जिसको चीज़ें, जिसने बुक की चीज़ें पढ़ी उसको याद है वो इंटेलिजेंट है। नहीं, आप लाइफ में इंटेलिजेंट हैं। जीवन में इंटेलिजेंट होने का मतलब जिसके पास विवेक है, बुद्धि के साथ साथ विवेक है, वो जानता है कहाँ पे क्या डिसीज़न लेना चाहिए। तो यू आर वेरी पावरफुल, आप बहुत एक्सपीरियंस्ड सोल है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप यहाँ पे जो वीडियो देख रहे हैं, आप लोग एक ओल्ड सोल हैं जिसके पास वो सारे एक्सपीरियंस हैं। आपकी एज कुछ भी हो सकती है पर you have a lots of experience, आपके पास बहुत एक्सपीरियंस है और जो एक्सपीरियंस है वो रियलिस्टिक है। आपने चीज़ों को बहुत क्लोज से देखा है, एक्सपीरियंस किया है, आप बहुत इंटेलिजेंट है, आप बहुत शार्प माइंड है। जब लोग प्रॉब्लम देख रहे होते हैं ना, आप उसमें सॉल्यूशन ढूंढ लेते हो। जिस वक्त लोग सोच रहे थे कि अब कुछ नहीं हो सकता, जैसे कोविड का टाइम, उस वक्त हर कोई प्रॉब्लम सोच रहा था, हर कोई ये सोच रहा था कि इससे कैसे बाहर निकले, कोई ये नहीं सोच रहा था, हर कोई प्रॉब्लम्स को देख रहा था, प्रॉब्लम को ट्रिगर कर रहा था। पर आप ऐसे व्यक्ति हैं जो उस प्रॉब्लम में भी सॉल्यूशन ढूंढ लेते हैं, उस प्रॉब्लम में भी अपॉर्चुनिटी ढूंढ लेते हैं। आप ये ढूंढते हैं कि भाई इसका ना सॉल्यूशन कहाँ से निकलेगा। ऐसा लगता है कि हर कोई इस सिरे को देख रहा है और आप जैसे एक गेंद है, हर कोई इसके ऊपरी सिरे को देख रहा है, पर आप वो हैं जो उसके बैक सिरे को देख लेते हैं। आप वो हैं ना जो अंधेरे में ये ढूंढ लेते हैं कि हाँ डोर कहाँ होगा, अंधेरे में जहाँ कोई नहीं ढूंढ पा रहा वहाँ पे आप ये ढूंढ लेते हैं कि प्रकाश का स्रोत कहाँ है। लाइक that, आपके पास वो इंटेलिजेंसी है, आपके अंदर वो बहुत ही ज़्यादा छुपी हुई जागृति है जो आपको दूसरों से अलग बनाती है।
आप डिसीज़न मेकर हो सकते हैं। आप लाइफ को ना इस तरीके से देखते हैं कि मुझे आगे क्या करना है, जैसे पूरी प्लानिंग और प्लॉटिंग करके आप लाइफ में चलते हैं। बहुत शार्प है, बहुत क्लियर है, आपको कन्फ्यूज़न नहीं है, आप क्लियर माइंड होके चलते हैं। आप इस तरह के पर्सन हैं और आप चीज़ों को थोड़ा प्रैक्टिकल तौर में एनालाइज करते हैं। हो सकता है कि आपके फ्रेंड्स एंड फैमिली में कहते हो कि आप बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल होकर सोचते हैं, तो आप, आप इस चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं कि आप लाइफ में प्रैक्टिकल चीज़ों को एक्सेप्ट करते हैं और थोड़ा प्रैक्टिकल सोचते हैं कि अगर ऐसा होगा तो इसका क्या रिजल्ट होगा, इसकी क्या एक्यूरेसी होगी, लाइक that. आप मुझे बहुत एक्सपीरियंस्ड और ओल्ड सोल यहाँ पे नज़र आ रहे हैं अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं। किंग ऑफ अर्थ, ऐसे ही किंग ऑफ अर्थ नहीं बना जाता, ये एक्सपीरियंस प्रैक्टिकल अप्रोच का ही कमाल है कि आप किंग ऑफ अर्थ हैं। यहाँ पे अगर आप इस वक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, आप जो भी काम करते हैं ना उसमें अपना पैशन, अपना पैशन, पूरा पैशन लगाते हैं। आप चीज़ों को प्रोफेशनल वे में करते हैं, कोई भी काम करते हैं उसमें आप बहुत ज़्यादा प्रोफेशनल होके करते हैं, बहुत दिल से करते हैं। यहाँ पे भी देखिए प्रैक्टिकल अप्रोच की बात की जा रही है, जेनरस की बात की जा रही है। मतलब आपको अपने जीवन में जो भी सफलता मिलती है, जो सक्सेस मिलती है, वो इसलिए मिलती है क्योंकि आप उसके लिए बहुत हार्डवर्क करते हैं, बहुत डिसिप्लिन। मुझे ऐसा लगता है कि आप सेल्फ डिसिप्लिन मेंटेन करते हैं। आपको कोई कहता नहीं है कि आप डिसिप्लिन से काम करिए या इस तरीके से रूल फॉलो करिए या इस तरीके से रेगुलेशन फॉलो करिए, बट आप ऐसे पर्सन हैं जो खुद के लिए ना टाइम टेबल बनाते हैं, खुद के लिए रूल्स बनाते हैं, खुद के लिए चीज़ों को ऑर्गेनाइज करते हैं। आप ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने जब स्कूल या कॉलेज पीरियड में रहा हो तो वो खुद के लिए time period, time slot divide करता हो कि मुझे इस टाइम पे ये काम करना चाहिए। जैसे एक सेल्फ सेल्फ डिसिप्लिन मैन जो खुद ही बनता है, खुद बनता है और खुद के प्रयास से बनता है। आप मुझे इस तरह के व्यक्ति लग रहे हैं जो अपनी लाइफ में कोई छोटी सी भी सक्सेस अचीव करता है तो वो अपनी मेहनत के दम पर अचीव करता है, अपने प्रैक्टिकल अप्रोच, अपना काम करना, अपना हार्डवर्क, अपना मेहनत और पूरे विश्वास के साथ कि मुझे ये चीज़ मिलेगी तो मैंने इस पर काम किया है इसलिए मिलेगी। इस तरह की पर्सनैलिटी मुझे आपकी दिख रही है। क्योंकि यहाँ पे भी ना आप मुझे प्रैक्टिकल अप्रोच लगाते हुए, बहुत ही शार्प माइंड, क्लियर चीज़ों को देखते हुए, क्लियर ऑब्जेक्टिव बना के काम करते हुए ऐसे पर्सन दिख रहे हैं। और यहाँ पे भी ऐसा लग रहा है कि आपकी लाइफ में जो भी सक्सेस आती है, जो भी अबंडेंस आती है, जो भी अपॉर्चुनिटीज़ आती हैं, वो आपके हार्डवर्क के कारण ही आती है। ऐसा नहीं है कि कुछ भी आपको फ्री में मिल रहा है, जो भी आप करते हैं वो आपको आपके हार्डवर्क के हार्डवर्क के वजह से ही मिलता है। और आप बहुत प्रैक्टिकल हैं, बहुत प्रोफेशनल हैं, अपने काम में अपना पैशन डालते हैं, इसलिए आप दूसरों से अलग हैं।
आपको लाइफ में वो एक्सपीरियंस हुए हैं जो लोगों को एक्सपीरियंस होने में सेवेंटी एटी ईयर्स लग जाते हैं, उस तरह के एक्सपीरियंस आपने अभी तक की लाइफ में एक्सपीरियंस किए हैं और इसकी वजह से आपकी जो सोल है वो पास्ट लाइफ टर्म पे या आकाशिक रिकॉर्ड पे बहुत बिलीव करती है। आपको आकाशिक रिकॉर्ड या जहाँ पे पास्ट लाइफ की बात होती है वो चीज़ें आपको अट्रैक्ट करती हैं। आप खुद का भी पास्ट लाइफ को, पास्ट लाइफ में हुए इवेंट्स को महसूस कर पाते हैं और आपको वहाँ से भी कुछ ट्रिगर मिलते हैं कि कुछ इवेंट्स हैं जो अधूरे थे उनको पूरा करना है, जो आपके पास्ट लाइफ से आते हैं जिसको आपको पूरा करना है। इसके साथ आपको अपने पास्ट लाइफ की क्लिप्स भी कुछ नज़र आती हैं, कुछ मैसेज हैं जो आपको अपने पास्ट लाइफ से क्लियर हुए हैं और कुछ चीज़ें हैं जो क्लियर नहीं हुए हैं। और ये जो आपकी लाइफ में जो बहुत सारे इवेंट्स हुए हैं, बहुत सारी घटनाएँ हुई हैं, उसमें से कुछ घटनाएँ आपके पास्ट लाइफ से संबंधित थी जिसने आपको बहुत ज़्यादा अवेकन किया है, बहुत अवेयर किया है अपनी लाइफ को लेके। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है आपके बारे में। अब हम देखने की कोशिश करेंगे कि इस वक्त आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। इस वक्त आपकी लाइफ में क्या चल रहा है ये देखने की कोशिश करेंगे। इस वक्त आपकी लाइफ में क्या चल रहा है। Okay, an unwise choice, learn what you can from this situation, review everyone's motives. So यहाँ पे आपकी लाइफ में एक ऐसा फेज चल रहा है, एक ऐसा टाइम चल रहा है जहाँ पे आपको ऐसी डिवाइन के मैसेज रिसीव होते हैं कि आपको हर किसी के इंटेंशन को थोड़ा सा लर्न करने की ज़रूरत है, थोड़ा सा समझने की ज़रूरत है। आपको ये देखने की ज़रूरत है कि आपके सामने जो चॉइस है, वहाँ पे जो विकल्प है, वहाँ पे कौन सा विकल्प आपके लिए सही हो सकता है। हो सकता है आपके सामने जितने लोग हैं हर किसी का इंटेंशन आपके लिए अच्छा ना हो, तो इस वक्त आपकी लाइफ में एक ऐसा फेज चल रहा है जहाँ पे आप एनालाइज कर रहे हैं चीज़ों को। आपकी लाइफ में कुछ ऐसी सिचुएशन है जहाँ पे आप अब सबको रिव्यू करते हैं, कौन आपके हित में है, कौन आपके अहित में है। यहाँ पे आप सबके मोटिव्स को कि इनका इंटेंशन क्या है मेरे लिए, इनका उद्देश्य क्या है। जैसे आप हर किसी को एनालाइज कर रहे हैं, आप चीज़ों को अब रीड कर रहे हैं मेंटली। पहले क्या था कि आप सब पे ट्रस्ट करते थे, पर आपकी लाइफ में जब ये एक्सपीरियंसेस हुए जहाँ पे आपकी अवेकनिंग हुई, जहाँ पे आप पास्ट लाइफ की इवेंट्स को डिकोड कर पाए या उनसे जुड़ पाए और अपनी लाइफ में एक प्रैक्टिकल अप्रोच लगाने के साथ साथ जब आपने उसमें Spirituality को ऐड किया तो आप थोड़ा ज़्यादा अवेयर हो गए और आप आप लोगों के इंटेंशन को पढ़ना शुरू कर रहे हैं। इस वक्त आप चीज़ों को एनालाइज कर रहे हैं, अपनी चॉइसेस को देख रहे हैं कि अभी तक आपने जो चुना और जो आप चुन रहे थे उसमें क्या सही है और क्या गलत है। इस वक्त और क्या आपकी लाइफ में चल रहा है? The lovers. इस वक्त आप में से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इस वक्त लवर्स की एनर्जी को टैप कर रहे हैं, या तो आप ऑलरेडी किसी डिवाइन लव या डिवाइन काउंटर पार्ट के साथ डील कर रहे हैं, या आपकी लाइफ में जो लव की एनर्जी थी, जो स्टक थी, आपके जीवन में प्रेम तो था पर उसका प्रवाह नहीं हो रहा था, ऊर्जा का प्रवाह नहीं हो रहा था, तो वो ऊर्जा का प्रवाह शुरू हो चुका है आपकी लाइफ में। ऐसा लग रहा है कि दो लोग थे और दो लोग एक साथ एनर्जी लेवल पे होते हुए भी फिजिकली बहुत दूर थे या फिर इमोशनली बहुत दूर थे, या उनके बीच में किसी तरीके का मतभेद, किसी तरीके की, अ, स्टकनेस, स्टक एनर्जी थी जो अब रिलीज़ कर दी गई है और आप अपने जीवन में एक प्योर लव को फील कर पा रहे हैं, आप उस इमोशनल फ्लो को महसूस कर पा रहे हैं। आपके जीवन में वो लव की एनर्जी का फ्लो शुरू हो चुका है। आप एक ऐसे व्यक्ति हैं इस वक्त, आप एक ऐसे व्यक्ति हैं, देखिए यहाँ पे दो मैसेज मुझे रिसीव हो रहे हैं। एक तो ये कि आपकी लाइफ में ट्रू लव या डिवाइन लव की एनर्जी का फ्लो शुरू हो गया है, क्योंकि एंजल्स ने आपको ब्लेस कर दिया है, बहुत आशीर्वाद दिया है कि आपके जीवन में प्रेम आए। आप डिवाइन लव की एनर्जी को अब फील कर पाए, जो स्टकनेस थी उसको रिलीज कर दिया गया है। दूसरा मैसेज, आप एक ऐसे व्यक्ति हैं जो इस वक्त हर किसी को खुशी देना चाहता है, हर किसी के जीवन में टॉक्सिसिटी को रिमूव करना चाहता है। ऐसा लग रहा है कि आप अपने परिवार के लिए फरिश्ता हैं, अपने परिवार के लिए आप वो एंजल बन रहे हैं जो अपने परिवार में प्रेम लाता है, जो समाज में प्रेम लाता है। जैसे आपके अंदर ना वो एनर्जी मुझे यहाँ पे अवेकन होते हुए दिख रही है, एक ऐसा व्यक्ति, एक ऐसी एनर्जी जो केवल अपने रिलेशनशिप में केवल अपने पार्टनर को लव देना या लव देना लेना नहीं जानता। एक ऐसा व्यक्ति जिससे जो कोई भी जुड़ता है ना उसको प्रेम की अनुभूति होती है, उसको बहुत सहज महसूस होता है, उसे बहुत प्रसन्नता होती है, उसे बहुत आनंद होता है। आप इस तरीके के व्यक्ति हैं कि आपसे बात करके लोग हील होते हैं। यहाँ पे कितनी हीलिंग, कितनी सूदिंग एनर्जी है। तो आप ऐसे ही एंजल बन रहे हैं, अपने लाइफ एक्सपीरियंसेस की वजह से आप ऐसे एंजल बन रहे हैं जो सबको लव देना जानता है। और आप अपनी लाइफ में बहुत ही प्योर डिवाइन लाइट को इस वक्त अट्रैक्ट कर रहे हैं, आमंत्रित कर रहे हैं। इस वक्त आपकी लाइफ में क्या चल रहा है? कुछ लोग यूनियन की तरफ मुझे बढ़ते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि अब वो क्लियर डिसीजंस ले रहे हैं, चीज़ों को एनालाइज कर पा रहे हैं। इनफैक्ट आप अपने फ्यूचर को देख पा रहे हैं। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फ्यूचर को देख पा रहे हैं, उसकी एनर्जी को महसूस भी कर पा रहे हैं और अब आप रिव्यू कर पा रहे हैं कि कौन सही है कौन गलत है, क्योंकि आपके लाइफ में वो लव की एनर्जी का फ्लो शुरू हो चुका है इस वक्त। बिल्कुल यही मैं कहना चाहती थी कि इस वक्त आपकी लाइफ में क्या हो रहा है। इस वक्त आपकी लाइफ में जस्टिस होने जा रहा है और जस्टिस की एनर्जी को आप बहुत ज़्यादा बहुत दिनों से अट्रैक्ट कर रहे थे, तो आपके लिए जो चीज़ें न्याय न्यायोचित नहीं थी, जो सही नहीं थी, अब वो चीज़ें सही हो रही हैं। ऐसा लग रहा है कि आपके लिए कुछ चीज़ें ऐसे स्टक थी, उसमें मोशन आना शुरू हो गया है और उस मोशन के साथ ही आपकी लाइफ में जस्टिस मिलना आपको शुरू हो रहा है। कुछ चीज़ों में आपको जस्टिस मिल रहा है और कुछ चीज़ों में बहुत जल्द आपको जस्टिस मिलने वाला है। जस्टिस इन द सेंस आपके फेवर में चीज़ें वर्क करने लगेंगी। फेयर, आपके फेवर में favour and just decision, do what you know is right. और यहाँ पे आप अब अपने लिए स्टैंड लेना सीख गए हैं। पहले हो सकता है कि आप खुद के लिए आवाज़ नहीं उठाते थे, अपनी खुशियों को दबा देते थे, अपने लिए कार्य नहीं करते थे। ऐसा लगता था कि आप खुद को ना सबसे लास्ट में रखते थे, अपनी खुशी को सबसे लास्ट में रखते थे। बट नाउ अब आपने ये समझ लिया है कि आपकी खुशी महत्वपूर्ण है, आप एक डिवाइन पर्सन हैं और अब आप खुद के लिए आवाज़ उठाते हैं, खुद के लिए प्रयास करते हैं। अब आप अपनी खुशियों के लिए कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते। अब आप बोलते हैं कि मेरे लिए जो चीज़ें हैं, I want this because I deserve, मैं ये डिज़र्व करता हूँ, मैं इसके लिए प्रैक्टिकल अप्रोच, हार्डवर्क, मेहनत, ईश्वर से प्रार्थना, और अब मैं अपनी चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करने वाला हूँ। और आपको करना भी नहीं चाहिए क्योंकि आपने बहुत बहुत कॉम्प्रोमाइज़ किया, बहुत इस तरह के इवेंट्स को देख लिया और अब आपके लिए जस्टिस इसीलिए आ रही है क्योंकि आप खुद के लिए लड़ने को तैयार हो गए हैं। इस वक्त आपकी लाइफ में मुझे ऐसा लग रहा है कि आप भरपूर समृद्धि को मैनिफेस्ट कर रहे हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप में से बहुत सारे लोग मैनिफेस्टेशन टेक्निक कर रहे हैं। यहाँ पे मुझे लग रहा है काफ़ी लोगों ने 888 टेक्निक का यूज़ किया है। लायंस गेट पोर्टल पे आपने ज़रूर कोई ना कोई मैनिफेस्टेशन टेक्निक की है और ये मनी से रिलेटेड है, ये अबंडेंस से रिलेटेड है, अपॉर्चुनिटी से रिलेटेड है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इस वक्त आप बहुत ज़्यादा मैनिफेस्टेशन टेक्निक्स कर रहे हैं, मनी मैग्नेट बनने की कोशिश कर रहे हैं, अपॉर्चुनिटी को या भरपूर समृद्धि को अपने जीवन में आकर्षित कर रहे हैं। इस वक्त आपके लिए डिवाइन की क्या गाइडेंस है? इस वक्त आपके लिए डिवाइन की क्या गाइडेंस है? Eight of air, okay, one more guidance for you, the magician. Okay, यहाँ पे इस वक्त आपके एंजल्स के या डिवाइन के ये गाइडेंस है कि आपको अगर कोई इल्यूजन है, आपके अंदर आत्मविश्वास की कमी है, तो उस आत्मविश्वास को भरें, उस आत्मविश्वास को जो कमी है उसको पूरा करें। समटाइम क्या होता है कि हम अपने इंट्यूशन से डिस्कनेक्ट हो जाते हैं, अपने इंट्यूशन की बात नहीं सुनते हैं, अपने अंतर मन की आवाज़ नहीं सुनते हैं। उस वक्त क्या होता है, हमें इल्यूज़न हो जाता है, हम कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या सही है और क्या गलत है, और ऐसे में ही हमारा जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है, आत्मविश्वास है, वो कम हो जाता है और ऐसे में हम बिल्कुल भी आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो यूनिवर्स के लिए गाइडेंस है कि यू आर मैजिशियन और आपके पास वो सारी पोटेंशियल, सारी एनर्जी है कि आप सब कुछ अट्रैक्ट कर सकते हैं अपनी लाइफ में, अपनी लाइफ को जैसे चाहे वैसे मोड़ सकते हैं, क्योंकि आप वो व्यक्ति हैं जो अपनी कार को, अपनी लाइफ की जो कार है ना, उसकी ड्राइविंग सीट पे बैठा हुआ है। आप जिस दिशा में चाहें उस दिशा में मोड़ सकते हैं। और डिवाइन एंजल कह रहे हैं कि ये जो तुम, तुम्हें ऐसा लगता है कि ये सब इल्यूज़न है, कुछ इल्यूज़न में तुम फंसे हुए, कुछ एनर्जीज़ को तुम पकड़ के बैठे हुए, उसको रिलीज़ करो और अपने अंदर जो इनफाइनाइट पावर छुपी हुई है ना, उसको एक्टिवेट करो। तो आपके लिए गाइडेंस यही है कि अपनी इंट्यूशन की सुने, अपने मन की सुने, या ना ये ना सोचे कि मेरा लॉजिकल माइंड क्या कहता है, ये सुने कि आपका मन क्या कहता है। आपका मन जिस बात को सोचने में आपको थोड़ी सी घबराहट होने लगे, आपको ऐसा लगे कि ये चीज़ मुझसे नहीं होगी, उस चीज़ को ना सुने। जिस चीज़ के बारे में सोचते हुए आप बहुत रिलैक्स स्मूथ फील करते हैं, आपको बहुत अच्छा लगता है। जैसे आपको, आपके पास दो चॉइस है ना, ये चुनने का भी बहुत तरीका है। जैसे आपके पास दो चॉइस है, ये दो चॉइस है और आपको कन्फ्यूज़न हो रही है कि मेरे लिए कौन सी बेटर है, तो पहले आंखें बंद करें, इस चॉइस के बारे में सोचें और इस चॉइस के बारे में आप पूरा फ्यूचर कैलकुलेट करें। उसके बारे में सोचते हुए आप देखें कि आपके हार्ट सेंटर में, आपके दिल के क्षेत्र में कैसी ऊर्जा की सेंसेशन हो रही है। अगर वो बहुत स्मूथ है, आपको बहुत अच्छा फील करा रही है, तो ये आपके लिए सही चॉइस है। पर अगर आपको एंजाइटी जैसा फील हो रहा है, आपको घबराहट हो रही है, आपको ऐसा लग रहा है कि ये होगा तो बहुत आपको डिफिकल्ट फील हो, फील हो रहा है, अनईजी फील हो रहा है, दैट मीन ये चॉइस सही नहीं है। फिर आप सेकेंड चॉइस के बारे में सोचें। जिस चॉइस में आपको स्मूथनेस फील हो रही है, अच्छा फील हो रहा है, आप रिलैक्स फील कर रहे हैं, आप हैप्पी फील कर रहे हैं, वो चॉइस बेटर होती है। तो वही आपको यूनिवर्स एंजल्स कहना चाहते हैं कि आप किसी इल्यूजन में ना रहें, जो चीज़ें आपको भ्रमित कर रही है उनको तोड़ दे, उस भ्रम की दीवार को तोड़े, अपने अंदर जो छुपा हुआ कॉन्फिडेंस है उसको जागृत करें, क्योंकि यू आर अ मैजिशियन। आप बॉर्न हैं नंबर वन बनने के लिए, आप लाइन में पीछे खड़े होने के लिए नहीं बने हैं, आप नंबर वन बनने के लिए बने हैं। और आप जहाँ खड़े होंगे, वो एक डायलॉग है ना अमिताभ सर का कि जहाँ खड़े होते हैं वहाँ से लाइन शुरू होती है। तो आपके लिए यही गाइडेंस है कि जहाँ आप पैर रख देंगे ना, पैर जमा लेंगे, वहीं से लाइन शुरू होगी। लोग आपको फॉलो करेंगे, आपको किसी को फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है। यू आर अ मैजिशियन और आप वो सब कुछ क्रिएट कर सकते हैं जो आप चाहते हैं। तो ये सारे मैसेज आज आपके लिए थे, स्पेशली क्योंकि आप बहुत स्पेशल हैं अपने आप के लिए। आपके साथ ये वीडियो कितना रेजोनेट करती है कमेंट में लिखकर बताएं। हो सकता है कुछ मैसेज आपके साथ रेजोनेट ना करें, उन्हें जाने दें। जो आपके लिए रेजोनेट करते हैं, आपसे जुड़े हुए हैं, उन्हें पिक करें, लाइफ में अप्लाई करें और पॉजिटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करें। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।